Hello students, welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में जीजीयू का एग्ज़ाम फॉर्म कैसे फिल करना है ये बताऊंगी यूजी पीजी डिप्लोमा के किसी भी सेमेस्टर के लिए, और कौन-कौन से Documents लगेंगे ये भी इस वीडियो में बताऊंगी, और क्या प्रोसेस आपको करना है उस फॉर्म को भरने के बाद ये भी इस वीडियो में आपको पता चलेगा। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर लास्ट तक देखते रहें। तो ये आप सब जानते होंगे कि ये एग्ज़ाम फॉर्म है। तो यहाँ पे मैं स्टार्टिंग से शुरू करती हूँ। यहाँ पे परीक्षा का नाम लिखना है। जैसे सपोज़ करिए आप बीएससी मैथमेटिक्स फिफ्थ सेमेस्टर का दे रहे हैं तो आप यहाँ पे यही लिखेंगे। परीक्षा का नाम में बीएससी मैथमेटिक्स फिफ्थ सेमेस्टर ऐसे आप लिखेंगे। आधार नंबर, जो भी आपका आधार नंबर होगा, नेट रजिस्ट्रेशन नंबर अगर आपको दिया होगा तो नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी नंबर अगर आपको मिला होगा तो ये नंबर आप भरेंगे। फिर आपका इनरोलमेंट नंबर आपको लिखना है और फिर रोल नंबर आपको लिखना है। अब जमा शुल्क का विवरण, राशि यहाँ पे आप लिखेंगे दो सौ रुपये। चालान का क्रमांक, चालान यानी कि आपको डीडी बनाना है और उस डीडी का यहाँ पे नंबर लिखना है। तिथि, तिथि यानी कि आपने किस दिन उस चालान को बनाया यानी कि डीडी बनाई है, वो डेट आपको बैंक से सील लग के मिलेगी। फिर बैंक का नाम, जिस भी बैंक से आप बनाएंगे। अब यहाँ पे अगर डीडी की बात हुई है तो मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी कि आपको डीडी बनवानी है और डीडी का नाम रहेगा registrar GGU, GGV, registrar GGV, ये आपको लिखना होगा। रजिस्ट्रार स्पेलिंग मैं यहाँ पे फिर से बता देती हूँ, R E G I S T A R, registrar GGV। इस नाम से आपको दो सौ रुपये की डीडी बनवानी है। अब डीडी बनवाने का प्रोसेस क्या होता है, देखिए आप किसी भी बैंक में जाएंगे तो डीडी आराम से बन जाती है। जैसे कि आपको दो सौ रुपये का बनवाना है तो आपको कुछ पैसे और लगेंगे, एक्स्ट्रा चार्जेस। ध्यान रहे डीडी बनाने के लिए आपको चेक से पैसे देने होते हैं बैंक को। तो जब आप चेक में अमाउंट डालेंगे तो आप पहले से ना डालें, क्योंकि आपको बैंक बताएंगे, आप जिस बैंक में जाएंगे वो आपको बताएंगे कि दो सौ रुपये में आपको एक्स्ट्रा चार्जेस कितने रुपए और डालने हैं, तभी उसी चीज़ को आपको डालना होगा। जैसे सपोज़ करिए दो सौ पच्चीस रुपये, तो यही आपको अपने चेक में लिखना पड़ेगा डीडी के लिए, ठीक है। तो आप चेक में सिर्फ नाम लिख सकते, आ, चेक में आप कौन से बैंक से जा रहे हैं ये भी नहीं लिखें, आप बस लिखिए फॉर फी पेमेंट। आप अपने चेक में लिखेंगे for exam form, for exam form ऐसा लिखेंगे चेक में।
और अमाउंट जाके डालिएगा, पहले आप साइन करके जा सकते हैं बस। और बैंक में जाएंगे तो बैंक से पूछिएगा कि दो सौ रुपये में एक्स्ट्रा कितने फीस ऐड करना है पैसा, क्योंकि हमको एक डीडी बनवानी है दो सौ रुपये की, तो वो बनवा बता देंगे आपको। और एक फॉर्म भरवाएंगे आपसे जिसमें रजिस्ट्रार जीजीवी आप लिखेंगे। ये आपका प्रोसेस हो चुका। डीडी को बना के आप लेके आ जाएंगे वहाँ पर। उसके बाद जो नंबर आएगा डीडी का वो यहाँ डालेंगे। अब परीक्षा वर्ष, यहाँ पे क्या वर्ष लिखेंगे, दो हज़ार बीस इक्कीस। अब आता है परीक्षार्थी का नाम, यहाँ पे आपको अपना पूरा नाम हिंदी में लिखना है। फिर यहाँ पे आपको इंग्लिश में लिखना है, वो भी पूरे कैपिटल लेटर में। फॉर एग्जाम्पल आयुषी सोनी, ऐसा पूरा लिखना है आपको कैपिटल लेटर में। फिर पिता या पति का नाम, अगर आप फादर का नाम लिख रहे हैं तो टिक करेंगे और अपने फादर का नाम इंग्लिश में यहाँ पे पूरा लिखेंगे। मदर्स नेम, पूरा मदर नेम लिखेंगे। जन्म तिथि, यानी कि आपकी जन्म तिथि लिखी जा लिखना है आपको, जैसे कि बीस एक दो हज़ार दो। एड्रेस, आपको यहाँ अपना पूरा कंप्लीट एड्रेस लिखना है। फिर आपको अपना फ़ोन नंबर लिखना है। फिर आपको अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे पूरी लिखनी है। फिर आपका जाति क्या है, इस जाति को टिक करेंगे, जो भी आपकी जाति होगी, और यहाँ डैश में भी लिख लेंगे। फिर अगर आप माइनॉरिटी हैं, अगर नहीं तो नहीं पे टिक करके यहाँ नहीं लिखेंगे। राष्ट्रीयता में इंडियन लिखेंगे आप। माध्यम में जिस भी माध्यम, मतलब आप अगर इंग्लिश में दे रहे हैं, जैसे कि आपका तो इंग्लिश ही आना चाहिए क्योंकि आप सेंट्रल यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हैं तो, लेकिन हो सकता है जीजीयू में भी कुछ कुछ कोर्सेज में इंग्लिश हिंदी दोनों है, तो जो जिसमें भी आप एग्ज़ाम देंगे आपको वो मीडियम लिखना है। फिर दिव्यांग अगर है आप, हाँ या नहीं। अब अब इस बॉक्स पे आते हैं तो यहाँ पे विज्ञान परीक्षा का विवरण, तो यहाँ पर आपको पुराने यानी आई मीन जो प्रीवियस ईयर प्रीवियस ईयर में आपने जो भी सेमेस्टर का एग्ज़ाम दिया उसी का डिटेल आपको यहाँ पे लिखना है। जैसे कि परीक्षा का नाम, मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल आपको क्या दिया, बीएससी फिफ्थ सेमेस्टर दिया है, तो आपको यहाँ पे बीएससी फोर्थ सेमेस्टर लिखना होगा। परीक्षा का नाम, वर्ष आपने 2019-20 में किया था, अनुक्रमांक यानी कि रोल नंबर यहाँ पे आप डाल देंगे। फिर विषय, जितने भी विषय आपने पढ़े यहाँ पे भरेंगे। परीक्षा फल आपका क्या रहा यानी कि कितने परसेंट रहे, और शिक्षा मंडल वीवी का नाम, तो यहाँ पे क्या आएगा, जीजीवी या जीजीयू। फिर वर्तमान परीक्षा यानी कि यहाँ पे आ जाएगा बीएससी मैथमेटिक्स फिफ्थ सेमेस्टर वर्ष 20 से 21, अनुक्रमांक यानी जो रोल नंबर आपको दिया होगा। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको अपने थ्योरी सब्जेक्ट्स लिखने हैं, यहाँ पे आपको अपना प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स लिखना है। फिर ये जो साइन है ये छोड़ देंगे, यहाँ पे परीक्षार्थी के हस्ताक्षर ये आपको करने होंगे। अब देखिए मैंने ये फर्स्ट फॉर्म आपको बता दिया, अब सेकंड फॉर्म पे आ रही हूँ।
देखिए यहाँ पे लिखा है कि अगर आपने कोई चीटिंग की होगी, कभी अनफेयर मीन्स किए होंगे, तो उस परीक्षा का नाम, उसका वर्ष, उसका निर्णय क्या हुआ, और अगर आपके पास रोल नंबर है तो वो यहाँ पे लिखेंगे। और यही बारह नंबर में भी है। अब मैं विश्वविद्यालय की सन उन्नीस बीस या बीस इक्कीस, बीस इक्कीस पे लिखेंगे यहाँ पे कि आयोजित की जाने वाली परीक्षा का नाम, जैसे कि बीएससी मैथमेटिक्स फिफ्थ सेमेस्टर, मुख्य परीक्षा में नियमित छात्र या छात्रा, छात्र यानी लड़का, छात्रा लिखेंगे ये आप, छात्र छात्रा के रूप में, तो छात्र के रूप में सम्मिलित होना चाहती हूँ, छात्रा के रूप में सम्मिलित होना चाहती हूँ, एवं निम्नानुसार कुल रुपए दो सौ रुपये बैंक चालान, जो भी मैंने लिखा नाम बताया था वो क्रमांक लिखेंगे आप, डीडी का नंबर और फिर बैंक का नाम लिखेंगे और दिनांक, दिनांक यानी किस डेट पे आपका डीडी बना हुआ है। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना साइन करनी है। साइन यानी कि एकदम रफली ऐसे आपको डायरेक्ट साइन करनी है, आपको ऐसा बना देना है, डायरेक्ट वेट नहीं करता है, ठीक है। फिर मैं प्रमाणित करता हूँ कि मैं कुमारी या श्रीमती या श्री जो भी हूँ मैं का नाम लिखना है, अपने पिता का नाम, अपने माता का नाम, छात्रा है तथा परीक्षार्थी इस विश्वविद्यालय की, की यानी कि, की मतलब जो एग्ज़ाम यहाँ पे मतलब विश्व, इस विश्वविद्यालय की बीएससी मैथमेटिक्स के बीएससी मैथमेटिक्स फिफ्थ सेमेस्टर मुख्य परीक्षा पूरक सन परीक्षा, मुख्य परीक्षा पे क्लिक करेंगे ना, पूरक वाले हैं तो पूरक करेंगे, मुख्य परीक्षा है तो मुख्य परीक्षा 2020 में पात्र रखने के लिए रखती हूँ के दिनांक, जिस दिनांक में आप फॉर्म भरने वाले होंगे बस, और यहाँ पे इसको छोड़ देंगे। ये देखिए बस यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे आपको अपनी साइन करनी है। ये हो गया, ये पूरा फॉर्म है, इस पूरे फॉर्म को भरना होगा। अब उसके बाद देखिए ये एक और फॉर्म है, अभी प्रमाणीकरण, यहाँ पे इस परीक्षा फॉर्म क्रमांक को छोड़ देंगे, परीक्षा का नाम वही बीएससी मैथमेटिक्स फिफ्थ सेमेस्टर, अगर आप हैं तो केंद्र का नाम जीजीवी आएगा, वर्ष 2020-21, आधार नंबर आपके पास है, रोल नंबर आपके पास है, एनरोलमेंट नंबर आपके पास जो है वो आपको लगाना है। यहाँ पे आपको अपना कलर फोटोग्राफ लगाना है और उसमें साइन करके, मतलब आपको फोटो लगानी है और फोटो में क्रॉस साइन कर देना है। उसके बाद आपका आता है अपना नाम लिखना है यहाँ हिंदी में, यहाँ कैपिटल लेटर में, फिर आपको पिता का नाम लिखना है, माता का नाम लिखना है, फिर आपको परमानेंट एड्रेस लिखना है और अपनी ईमेल आईडी मेंशन करनी है। उसके बाद आप सपोज करिए फिफ्थ सेमेस्टर मैथमेटिक्स बीएससी का एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो यहाँ जितने भी सारे सब्जेक्ट्स हैं पूरे यहाँ लिखेंगे, थ्योरी वाला यहाँ लिखेंगे, प्रैक्टिकल यहाँ लिखेंगे, यानी कि थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल मिला के पूरे सब्जेक्ट्स को यहाँ पे भी लिखना है, थ्योरी सेपरेट यहाँ लिखना, प्रैक्टिकल यहाँ लिखना है।
उसके बाद आपको दिनांक डाल देना, आपने किस दिनांक पे भरा था, और फिर यहाँ पे केंद्र के हस्ताक्षर ये छोड़ देंगे आप, परीक्षार्थी का हस्ताक्षर यहाँ पे आप आपको साइन कर देना है, ठीक है। अब देखिए, पहले तो आपको ये फॉर्म जो है जीजीयू के वेबसाइट पे मिलेगा और इस वेबसाइट से आपको मतलब अपने वेबसाइट जो आपकी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है वहाँ से डाउनलोड करने के बाद इसको प्रिंट आउट निकालना है और फिर मैं जैसा आपको बता रही हूँ वैसा उस फॉर्म को भरना है अपने हाथों से, पेन से, और उसके बाद आपको ये फॉर्म को अपना जमा कर देना है। अब इस फॉर्म के साथ आपको क्या-क्या चीज़ करनी है ये समझ लीजिए। आपको एक एनवलप लेना है, ये तीन पेज का जो फॉर्म है उसको भर के आपको उसमें डालना है। फिर प्रीवियस सेमेस्टर की मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी आपको लगानी है जिसको साइन करके लगाना है। इसकी डेट, लास्ट डेट कुछ कुछ कोर्स की पंद्रह जनवरी है भेजने की और कुछ की पच्चीस जनवरी है। स्पीड पोस्ट से भी आप भेज सकते हैं और सेल्फ जमा मतलब जाके भी वहाँ जमा कर सकते हैं। और जब आप स्पीड पोस्ट पे भेजेंगे तो आपको जीजीयू का एड्रेस तो कंप्लीट पता ही होगा, नहीं होगा तो आप वेबसाइट में देख लीजिए, फ्रंट पे ही आपको लिख के आता है एड्रेस। लेकिन आपको अपने हेड ऑफ डिपार्टमेंट पे भेजना है। For example head of department mathematics, ऐसे आप लिखेंगे और आपको भेजना है। साथ में आपको दो सौ रुपये की जो डीडी है उसकी रिसीप्ट, मतलब आपको डीडी उसमें लगानी है, उसी में डालना है। ये तीन चीज़ यानी कि एनवलप में आपको क्या करना है, इसका प्रिंट आउट निकाल के लगा, भर के लगाना है, पहला हो गया। दूसरा प्रीवियस मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी आपको लगानी है साइन करके। फिर तीसरा आपको डीडी, इनको जमा करना है, स्टेपल लगा के एनवलप में डालना है और आपको स्पीड पोस्ट करना है अगर आप नहीं जा सकते तो। बात समझ आ गई? ये एक चीज़ हुआ। अब ये दूसरी चीज़ ये आपको दिख रही होगी अगर आप जीजीयू के वेबसाइट पे जाएंगे तो, तो ये आपके लिए नहीं है, ये एग्ज़ाम के दिन जब अटेंडेंस होता है ये वो है जो कि आपको एग्ज़ाम के दिन काम आएगा। और अगर आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम्स हो रहे हैं अभी, तो अगर आपको ये भरने के लिए कहा गया है आपके डिपार्टमेंट से तो आप इसे भी आप ईज़िली भर सकते हैं यहाँ पर। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग तो ये सारी चीज़ें आपको एग्ज़ाम के दिन ही पता चलेंगी कि आपको क्या भरना है। अब लास्ट आता है ATKT। ATKT आने की अगर किसी को सप्लीमेंट्री आई है तो उनके लिए, तो यहाँ पे सप्लीमेंट्री आने दो हज़ार बीस इक्कीस लिखेंगे। मुख्य परीक्षा, पूरक परीक्षा, तो आप टिक करेंगे पूरक परीक्षा में। फिर यहाँ पे ईयर लिखेंगे क्योंकि इस साल ही एग्ज़ाम हो रहा है। फिर परीक्षा का नाम लिखेंगे, जैसे कि बीएससी मैथमेटिक्स फोर्थ सेमेस्टर में आपका बैक आया तो परीक्षा फॉर्म क्रमांक छोड़ देंगे, यहाँ फोटो लगाएंगे अपनी और क्रॉस साइन करेंगे। अनुक्रमांक यानी कि रोल नंबर अपना लिखेंगे या इनरोलमेंट नंबर लिखेंगे। परीक्षा केंद्र में जीजीवी लिखेंगे, जो भी आपका नाम है वो आप टिक करेंगे। फ़ायदा का नाम लिखेंगे, को वर्ष दो हज़ार बीस के की परीक्षा में विषय, विषय यानी कि कौन-कौन से विषय में आपको सप्ली आई है यहाँ पे लिख देंगे आप। और फिर उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दिनांक डालना है बस। और यहाँ पे ये साइन आप नहीं करेंगे या आपके डिपार्टमेंट करेंगे। फिर यहाँ पे ये भी भर देंगे आप, श्रीमती कुमारी हाँ ये आपको भरना है, ये अपना नाम लिखेंगे, परीक्षा क्रमांक छोड़ देंगे, कक्षा कक्षा यानी कि फॉर एग्जांपल बीएससी फोर्थ सेमेस्टर, भाग भाग यानी कि आपको भाग लिखना है यहाँ पर, कौन से भाग में है, मतलब कौन से डिपार्टमेंट में है, इसे परीक्षा आवेदन एवं शुल्क राशि दो सौ रुपये, अक्षर में केवल मात्र दो सौ रुपये, टू थाउ टू हंड्रेड ओनली, बैंक का नाम लिखेंगे, चालान का नाम लिखेंगे और यहाँ पे ये छोड़ देंगे और फिर ये दिनांक, बाकी ये साइन को जो है वो छोड़ देंगे। तो ये ATKT का फॉर्म है। आप देखिए एक यहाँ पे डाउट आएगा स्टूडेंट्स को कि ATKT का जो फॉर्म है और जो मेन एग्जाम फॉर्म है, सपोज करिए आपको बीएससी फोर्थ सेमेस्टर में मैथमेटिक्स लिया है आपने और आपका सप्ली आई है और आप अभी इस साल बीएससी मैथमेटिक्स फिफ्थ सेमेस्टर का एग्जाम देने वाले हैं, तो आपको दोनों फॉर्म को एक ही एनवलप में डालना है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अगर आप ATKT का फॉर्म भर रहे हैं तो आपके लिए देखिए यहाँ पे बहुत से कुछ कुछ इंस्ट्रक्शंस ऑलरेडी दिए हुए हैं आपको, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यानी कि आपको ATKT का फॉर्म भी आप भरेंगे तो फॉर्म यही रहेगा, ये वाला फॉर्म। आपको अपने साथ जो Documents लगाने हैं वो वही है जिसमें आपका प्रीवियस ईयर का रिजल्ट आया होगा और उसमें लिखा होगा कि आपको सप्ली आई है। ये Documents आपको फोटोकॉपी करके साइन करके इसमें लगाना है। और अगर आपको ATKT में मतलब सप्लीमेंट्री आई है और आप मेन एग्ज़ाम फॉर्म दोनों भर रहे हैं तो आपको दोनों के लिए अलग सेपरेट डीडी बनवानी है दो दो सौ रुपये की, और दोनों को आपको एक ही एनवलप में डालना है। ये साफ यहाँ पे मेंशन है। और नाम याद रखिएगा, डीडी नाम, डीडी जिस नाम से बनेगा वो है रजिस्ट्रार GGV, इसी नाम से बनेगा। तो ये देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, मुख्य परीक्षा ATKT द्वितीय प्रयास परीक्षा का आवेदन अलग अलग भरने होंगे, परंतु एक ही लिफाफे में रखकर परीक्षा आवेदन पत्र विभागस्थ को प्रेरित करना होगा। परीक्षा आवेदन पत्र पर परीक्षा में सम्मिलित होने वाले विषय प्रश्नपत्र का नाम स्पष्ट एवं पूर्ण रूप से लिखना है। उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण समस्त कक्षाओं सेमेस्टर के अंक सूची भी आपको लगानी है, जो मैंने आपको कहा। ATKT के बैठने वाले अपने पात्रता को ध्यान में रखकर ही परीक्षा आवेदन भरेंगे। छात्र ATKT परीक्षा में बैठने की पात्रता रखते हो, ऐसे छात्रों को अलग से परीक्षा शुल्क दो सौ रुपये ऑनलाइन या डीडी के माध्यम से आपको देनी होगी, जिसकी रसीद आपको लगानी है, ये यहाँ पे कहा गया है। तो ये देखिए मुख्य परीक्षा ये आपके लिए अब नहीं है। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है रोल नंबर लिस्ट, और ये ऑनलाइन एग्जाम्स होंगे, ये सब विभाग के लिए है। जो आपके लिए समझने वाली बात है वो यही है कि आपको दो सौ रुपये का डीडी बनवा के इस फॉर्म को जमा करना है, जो कि आपकी परीक्षा शुल्क है। और अगर आपको सप्ली आई है ATKT एग्ज़ाम का फॉर्म भी आप भर रहे हैं तो उसके लिए आपको दो सौ रुपये का अलग से डीडी बनवाना है। सेम प्रोसेस है जैसे मैंने आपको बताया।
तो मैं उम्मीद करती हूँ इस वीडियो में मैंने जो भी कुछ बताया आप लोगों को एग्ज़ाम फॉर्म से रिलेटेड, जो कि अभी गुरु घासीदास विश्वविद्यालय का जो एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप हो रहा है वो आपको समझ आया होगा। ये यूजी, पीजी और डिप्लोमा कोर्सेज़ के लिए है जो कि जीजीयू में होते हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़ मैं ये बताना चाहूँगी कि जो अभी फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिए हैं ये उनके लिए नहीं है, अभी उन्हें एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरना है। ये थर्ड, फिफ्थ, सेवेंथ, नाइन्थ इन्हीं सेमेस्टर्स के लिए हैं, क्योंकि आपकी क्लासेस अभी रेगुलर्स चल रही हैं या नहीं है मुझे नहीं मालूम, लेकिन आपको अभी नहीं भरना है। फर्स्ट ईयर यानी फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट जो अभी अभी एडमिशन लिए हैं उन्हें ये फॉर्म नहीं भरना है। लेकिन अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको मैं ये कहना चाहूँगी कि जब भी आपके लिए भी एग्ज़ाम फॉर्म आएगा, नोटिफिकेशन आएगा, तो आपके लिए भी ये सेम ही फॉर्म रहेगा, इसमें आपका ATKT form नहीं रहेगा, तो आपको अभी प्रोसेस फॉर्म भरने का सेम यही रहेगा। तो उम्मीद करती हूँ इस वीडियो में मैंने जो भी कुछ बताया आप लोग को समझ आया होगा और आप लोग के लिए helpful होगा। तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसे वीडियोज़ के लिए। Thank you so much for watching this video.